आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 5th semester के एजुकेशन यानी shiksha shastra के फर्स्ट पेपर के most important question and answer के बारे में। आज की इस वीडियो में हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताने वाले हैं shiksha shastra के जो आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं और इस बार आने वाले भी हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते बिना देरी के। ये ध्यान रखेंगे ये एजुकेशन यानी shiksha shastra का फर्स्ट पेपर, क्योंकि 5th semester में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, ठीक है। तो एजुकेशन सब्जेक्ट है, प्रश्न पत्र का नाम एजुकेशनल असेसमेंट है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे, क्वेश्चन पे, ठीक है, तो ध्यान से समझते रहिएगा। पहला प्रश्न है मूल्यांकन का अर्थ बताइए भैया। तो मूल्यांकन का अर्थ जानेंगे, फिर मूल्यांकन की परिभाषा जानेंगे, फिर मूल्यांकन से जुड़े और भी क्वेश्चन आपको हम बताएंगे और उसका उत्तर भी, क्योंकि इससे ज़्यादा आपकी परीक्षा मतलब सबसे ज़्यादा प्रश्न मूल्यांकन से जुड़े आपकी परीक्षा में आएंगे, ठीक है। पह-, मतलब इसका उत्तर आपको इस प्रकार लिखना है मूल्यांकन का कि मूल्यांकन वह प्रक्रिया है या फिर मूल्यांकन वह क्रिया है जिसके आधार पर हम किसी छात्र के ज्ञान का आकलन करते हैं, ठीक है। मूल्यांकन के द्वारा ही छात्र की किसी विषय में कमियां, उसकी किसी विषय के प्रति रुचि और उसकी प्रतिभा का आकलन किया जाता है। तो कहने का मतलब यह है, जो मूल्यांकन का मतलब सबसे पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए एक सिंपल परिभाषा और एक सिंपल उदाहरण के साथ। जब मान लीजिए कोई, अ, बच्चा स्कूल पढ़ने जाता है फिर कॉलेज में पढ़ने जाता है, ठीक है, तो क्या होता है, उसकी, उसका टेस्ट होता है। क्या होता है, टेस्ट भी तो होता है ना, उसका एग्जाम भी होता है, तिमाही एग्जाम होता है, ठीक है, छमाही एग्जाम होता है, ठीक है। तो क्या होता है, जब वो पढ़ाई करता है उसके बाद उसके टेस्ट होते हैं या फिर उसके एग्जाम होते हैं, ठीक है। तो, अ, जब एग्जाम होते हैं तो उसमें ये पता चलता है कि इस बच्चे को इस सब्जेक्ट के बारे में कितने जानकारी है, ठीक है। तो वो इसी हिसाब से उस जब प्रश्न, भाई पेपर होगा तो उसका, आ, आप क्वेश्चन मिलेगा तो उसका उत्तर देगा, ठीक है। तो उसके बाद उत्तर देने के बाद क्या होगा, कॉपियों की चेकिंग होगी। कॉपियों की चेकिंग होगी तो उसमें नंबर दिए जाएंगे कि हाँ इस मतलब जिस हिसाब से भाई छात्र क्वेश्चन का उत्तर लिखेगा उस हिसाब से नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं मूल्यांकन, यानी कि जब एग्जाम हो जाते हैं तो जब कॉपियाँ चेक होती हैं जो नंबर दिए जाते हैं उसे मूल्यांकन कहते हैं, ठीक है, क्लियर। इसीलिए बताया जाता है कि आधार पर किसी छात्र के ज्ञान का आकलन किया जाता है। भाई मूल्यांकन होगा तो छात्र के बारे में पता चलेगा कि हाँ भाई छात्र ये नंबर लाया तो उसका ज्ञान किस प्रकार का है, कम है ज़्यादा है, ठीक है। मूल्यांकन के द्वारा ही छात्र की किसी विषय में कमियां पता चलती हैं। भाई जब पेपर होगा तो उसमें जिस सब्जेक्ट में कम नंबर आएंगे तो उसमें पता चलेगा कि हाँ छात्र इस सब्जेक्ट में वीक है, कमज़ोर है, इस पर अच्छी एजुकेशन इनको और बेटर पढ़ाना चाहिए सब्जेक्ट में। और उसी विषय और किसी विषय के प्रति उसकी रुचि होती है और उसकी प्रति-, प्रतिभा का आकलन किया जाता है। मतलब कोई कोई सब्जेक्ट ऐसा होता है जिसके बारे में छात्र को अच्छी जानकारी होती है, उसके बारे में अच्छी रुचि होती है, ठीक है। इस प्रकार आपको इसका उत्तर लिखना होगा कि मतलब किसी विषय के प्रति रुचि, ठीक है, मतलब कोई सब्जेक्ट ऐसा होगा जिसके बारे में अच्छी जानकारी होगी तो उसके बारे में अच्छा परफॉर्म करेगा, तो हाँ ये पता चलेगा कि हाँ इस सब्जेक्ट में इसके अच्छे नंबर आए हैं, तभी तो पता चलेगा कि हाँ इस सब्जेक्ट में ये इस छात्र की अच्छी रुचि है, अच्छा पढ़ाई कर रहा है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे मूल्यांकन के बारे में और मूल्यांकन की प्रक्रिया, मूल्यांकन का अर्थ, परिभाषा। I hope आपको पूरे सारे क्वेश्चन के डाउट क्लियर हो गए होंगे, सारा मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, पूरी तरह समझ में भी आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आप लोगों के समझ प्रस्तुत है कि भाई जो मूल्यांकन है, अर्थ तो मैंने आपको बता दिया, अब इसकी परिभाषा के बारे में थोड़ा हम ध्यान देते हैं, ठीक है। मूल्यांकन का अर्थ, परिभाषा, ठीक है। आपको अगर बेटर लगे तो वो भी लिख सकते हैं, जो भी अब आपको मैंने ऊपर बताया, बेटर लगे तो आप लोग ये भी लिख सकते हैं जो हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हमें यह ज्ञात होता है कि कोई बच्चा अधिगम को किस स्तर तक सीखा है या किस स्तर तक अधिगम को ग्रहण करने में समर्थ रहा है, ठीक है। और उसके बाद मूल्यांकन के द्वारा अधिगम की उपलब्धियों का पता लगाया जाता है, ठीक है। मूल्यांकन के द्वारा ही अधिगम मतलब उसकी जानकारी, उसका नॉलेज, जो उसकी शिक्षा है, ज्ञान, उसके बारे में जानकारी लगाई जाती है कि हाँ उस छात्र को किस स्तर तक उस सब्जेक्ट के बारे में, उस क्वेश्चन के बारे में जानकारी है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान भाषा मैंने समझा दिया, ठीक है। अब भाई जो, अ, मूल्यांकन होता है, शैक्षणिक मूल्यांकन के कुछ उद्देश्य भी होते हैं, उसके बारे में बताइए। तो चलिए उद्देश्य के बारे में जानते हैं, क्योंकि ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपकी परीक्षा में आएगा तय है। छात्रों के शैक्षिक स्तर पर उपलब्ध का निवारण, ठीक है, या फिर निर्धारण करना। छात्र जो होते हैं, छात्र छात्राएँ, उनके शैक्षिक यानी कि एजुकेशन की जो स्तर होती है उसकी उपलब्धियाँ, यानी कि जो उन्होंने उपलब्ध किया, नॉलेज ग्रहण किया, उसका निर्धारण करना, ये होता है मुख्य उद्देश्य पहला, ठीक है। दूसरा है छात्रों की शैक्षिक स्थिति के आधार पर निर्देशन एवं परामर्श देना। छात्रों की स्थिति कैसी है, ठीक है, अच्छी है तो उसको नॉर्मल नॉलेज और कि हाँ उसको और पुश करना कि हाँ और आप बेटर कर सकते हैं। अगर उसकी स्थिति कमज़ोर है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा उसके ऊपर मेहनत करना छात्र के ऊपर कि वो अच्छे से अच्छे नंबर लेकर आए इस सब्जेक्ट में, कमज़ोर है जिस सब्जेक्ट में, उस सब्जेक्ट में उसको अच्छी जानकारी दें, अच्छे से पढ़ाया जाए, उदाहरण दे के समझाया जाए, जिससे वो लोग अच्छे से समझ सके। तो वही बताया जाए, निर्देशन देना और उसको सलाह यानी कि परामर्श देना कि हाँ भाई आप ये गलती कर रहे हैं छात्र, ठीक है, आपको ऐसे नहीं ऐसे पढ़ना है, ठीक है, तो आप अच्छी शिक्षा ग्रहण कर पाएँगे। क्लियर। और अगला आ, है यहाँ पर विशेषता कि छात्रों की असफलताओं के कारण पता सुधार लगाना, मतलब कि छात्र किसी सब्जेक्ट में असफल हो रहा है या किसी सब्जेक्ट में फेल हो रहा है तो किस वजह से हो रहा है उसका कारण पता लगाना है, ठीक है। कारण पता लगाने के बाद उस पर काम करना है, यानी कि उसको सुधार भी करना है कि किस वजह से वो असफल हो रहा है, फिर उसके बाद उसको सुधार करने की कोशिश कराना कि हाँ ये ऐसे नहीं ऐसे करना था, इसलिए आप इसी कारण से आप असफल हुए थे, ये सुधार करिए तो आप पास हो जाएँगे, तो सुधार करना। अगला है कि शिक्षण की गुणात्मक सुधार के लिए अधिगम वातावरण में सुधार करना, साथ साथ में जिस भी वातावरण में वो रह रहा है, जैसे कि भाई जिसके घर में एग्जाम्पल के बहुत सिंपल से एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जिस घर में पूरे घर वाले इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, तो उस घर का वातावरण दूसरा होगा, ठीक है। तो उसमें छात्र भाई इंग्लिश पढ़ रहा है तो वो इंग्लिश बोलेगा ही बोलेगा, उसकी फैमिली में पूरे लोग बोल रहे हैं। कोई परिवार है जिसमें सभी लोग हिंदी में बोलते हैं तो वो छात्र इंग्लिश कैसे बोल पाएगा, उसको समस्याएँ आएँगी, बहुत सारी समस्याएँ आएँगी, ठीक है। तो जिस भी वातावरण में रह रहा है उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इस वजह से बताया जा रहा है कि उसको अच्छा वातावरण मिलना चाहिए, वातावरण में सुधार करना चाहिए, ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है, मतलब कि अगला इसमें का जो विशेषता है वो समाज तथा अभिभावकों, अब जो अभिभावक होते हैं यानी कि घर के जो फैमिली होते हैं, जवाबदेही के लिए नियमित बच्चों की उपलब्धि एवं उन्नति का पता लगाना, ठीक है। समाज तथा अभिभावकों को जवाबदेही के लिए नियमित बच्चों यानी कि जो रेगुलर पढ़ते हैं, नियमित रूप से परीक्षा देते हैं, ठीक है, और वो आगे बढ़ते हैं, उनका पता लगाना ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। शिक्षण की, ठीक है, शिक्षक की शिक्षण उपलब्धियों को जानना, जो शिक्षक है मतलब कि जो पढ़ाता है बच्चों की, उसकी जो एजुकेशन है, उसका जो नॉलेज है, वो भी जानना ज़रूरी है, ठीक है। उसकी उपलब्धियाँ जानना ज़रूरी है कि वो कितने तक पढ़ाई किया है, उसने कहाँ पर अच्छे नॉलेज दिया है जिससे छात्र अच्छे नंबर लेकर आए, ठीक है। बोलते नहीं जैसे प्रसिद्ध नहीं हो जाते बहुत सारे टीचर कि हाँ, जैसे खान सर आपने देना होगा, ये जीएफ के लिए बहुत ही फेमस है, ठीक है। आपने सुना होगा जैसे कि फिजिक्स वाला का नाम अलग, पांडे जी का नाम सुना होगा, ठीक है। सब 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 टीचर जो अलग-अलग क्षेत्र में फेमस हैं, ठीक है। तो उससे पता चलेगा कि हाँ, इस क्षेत्र में, इस सब्जेक्ट में कौन से टीचर ने महारत हासिल की है, ठीक है। तो उसकी उपलब्धियाँ पता लगाना, जानना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद है शिक्षण विधि में सुधार करना, जो शिक्षा का पढ़ाने का तरीका है, जो उसकी विधि है, उसमें सुधार करना। पाठ्यक्रम व पाठ्य पुस्तकों में त्रुटियों का पता लगाना व परिवर्तन करना। मान लीजिए कि पुस्तक में कुछ समस्या है या फिर उसमें कुछ गलतियाँ पाई गई हैं, ठीक है, या उसमें कुछ गलत है, तो उस चीज़ का पता लगाना कि क्या गलत है, उसके बाद क्या सही होगा, उसको उस चीज़ पे वहाँ पर परिवर्तन कर देना। जहाँ पर गलत है उसको वहाँ पे गलत चीज़ को हटा के सही चीज़ को पुट कर देना, यानी कि सही चीज़ को लिख देना, ठीक है। तो वही बताया जाए, त्रुटियों को पता लगाना, गलतियों को, उसके बाद जो गलतियां उनको हटा के वहाँ पर जो सही होना चाहिए वो कर देना चाहिए, परिवर्तन करना, ठीक। बहुत ही सिंपल भाषा में समझा रहे हैं, कोई भी आपको नहीं समझाएगा इस भाषा में, और आप भरोसा है कि आप अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि मूल्यांकन के सभी प्रकार की विधियों का आ, क्या महत्व, उसके बारे में बताइए, ठीक है। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे, किसी प्रकार के मूल्यांकन में अनुसंधान, मतलब मूल्यांकन मैंने आपको बता ही दिया पहले ही कि मूल्यांकन का मतलब फिर से बता दे रहा हूं कि जब कोई बच्चा पेपर देता है, टेस्ट देता है, तो उसके बाद जो क्वेश्चन का उत्तर देता है उसके बाद कॉपियां चेक होती हैं। तो चेक होने के बाद छात्र ने किस प्रश्न का उत्तर कहाँ तक सही दिया है, उसके बाद उसका नंबर दिया जाता है, ठीक है, कि आपने इस प्रश्न का उत्तर थोड़ा कम सही दिया तो आपको इतने नंबर मिलेंगे, आपने ज़्यादा सही दिया तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो वही हो जाता है मूल्यांकन। मूल्यांकन में अनुसंधान मतलब रिसर्च की गुणवत्ता को मापने के लिए विधियों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। गुणवत्ता यानी कि उसके अंदर जो अच्छाई है, गुणवत्ता मतलब कि अच्छी क्वालिटी है, ठीक है, उनको मापने के, उनको कैलकुलेट करने की विधियां का उपयोग किया जाता है। ये विधियां किसी भी प्रकार के शोध में सटीक मूल्यों को समझने में मदद करती हैं, जिनको हम कहेंगे मूल्यांकन की विधियां, ठीक है। तो इस प्रकार इसका सिंपल उत्तर लिख देंगे। अगला भाई मूल्यांकन की क्वालिटी यानी कि मूल्यांकन के गुण के बारे में बताना भैया। तो सबसे पहले आपको बता, उत्तर में लिख देना कि मूल्यांकन के अन्य बहुत सारे गुण हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में व्यापकता, विभेदीकरण, उपयोगिता, व्यवहारिकता आदि हैं, तथा या फिर आप लोग लिख सकते हैं अतः स्पष्ट है कि वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता तथा विश्वसनीयता मूल्यांकन के आवश्यक गुण है। वस्तुनिष्ठता का मतलब ये हो गया कि कोई चीज़ आप लोगों को आसान भाषा में मतलब कि एक तरीके से ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। विश्वसनीयता मतलब कि विश्वास के साथ, हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट के साथ, ठीक है। और विश्वसनीयता मूल्यांकन यानी कि एकदम विश्वास के साथ मूल्यांकन, विश्वास के साथ नंबर देना, ठीक है, बच्चों को, ये आवश्यक गुण होते हैं मूल्यांकन के, ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है कि शिक्षा में मूल्यांकन की अवधारणा क्या है, शिक्षा में या फिर शैक्षणिक मूल्यांकन क्या है, या फिर शिक्षा में मूल्यांकन की अवधारणा क्या है, या फिर शिक्षा शैक्षिक मूल्यांकन अवधारणा क्या है। कई सारे प्रश्न अलग-अलग तरीके से पूछे जाते हैं, लेकिन उत्तर एक ही होगा, ठीक है। तो उत्तर लिखना है कि शैक्षिक मूल्यांकन या निर्धारित करने के लिए डेटा प्राप्त करना और उसका विश्लेषण करना कि प्रत्येक छात्र का व्यवहार उनके शैक्षणिक करियर के दौरान कैसे विकसित होता है, ठीक है। और मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है, यानी कि हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है, जो किसी छात्र के औपचारिक शैक्षणिक प्रदर्शन की तुलना में उसके अनौपचारिक शैक्षणिक विकास में अधिक रुचि रखती है। तो कहने का मतलब यह है, शैक्षिक मूल्यांकन का मतलब यही हुआ जो बच्चा शिक्षा ग्रहण कर रहा है, ठीक है, शिक्षा ग्रहण करने के बाद उसके आप लोग को मैं बार बार बता रहा हूँ, एग्जाम होते हैं, पेपर होते हैं, ठीक है, शिक्षा ग्रहण करने के बाद उसका मूल्यांकन किया जाता है एग्जाम होने के बाद, ठीक है, ठीक है, या निर्धारित करने के लिए डेटा प्राप्त करना, उसका विश्लेषण करना, यानी कि जो शैक्षिक मूल्यांकन है जो आपने कॉपियाँ चेक करते टाइम आपको मूल्यांकन मिले हैं, ठीक है, ठीक है, तो पहले तो आपको डेटा प्राप्त होगा तभी तो आप उसका मूल्यांकन करेंगे। तो वही करना है कि डेटा प्राप्त करने यानी कॉपियों को प्राप्त करने के बाद ही शैक्षिक मूल्यांकन किया जाता है और उसका विश्लेषण किया जाता है, उसके बारे में समझा जाता है कि हाँ छात्र ने क्या लिखा क्या नहीं लिखा है, और प्रत्येक छात्र का व्यवहार उनके शैक्षणिक करियर के दौरान कैसे विकसित हुआ है, मतलब कि जब छात्र पढ़ाई कर रहा था, ठीक है, तो उसने जो परीक्षा में लिखा है या फिर अपने शैक्षणिक करियर में जब शिक्षा ग्रहण कर रहा था तो उसके उसके दौरान वो कैसे विकसित होता है उसके बारे में शैक्षिक मूल्यांकन के अंतर्गत समझा जाता है, ठीक है। उसके बाद जो मूल्यांकन है, आप सभी को मालूम है एक सतत प्रक्रिया, सतत का मतलब यह हमेशा चलने वाली, कभी कभी रुकने वाली नहीं है, जो किसी छात्र के औपचारिक शैक्षणिक प्रदर्शन की तुलना में उसके अनौपचारिक शैक्षणिक विकास में अधिक रुचि रखती है। तो इस प्रकार इसके बारे में लिखेंगे, ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है कि शैक्षिक मापन क्या है भैया, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। तो शैक्षिक मापन शिक्षा के अंतर्गत यदि हम किसी छात्र के ज्ञान को मापने के लिए गणितीय इकाइयों का प्रयोग करते हैं तो वह शैक्षिक मापन कहलाता है। शिक्षा के क्षेत्र में किए जाने वाले सभी प्रकार के मापन शैक्षिक मापन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है, शिक्षा के अंतर्गत हम किसी छात्र के ज्ञान को मापने के लिए गणितीय इकाई का प्रयोग करते हैं, ठीक है। गणितीय इकाई का मतलब ये हुआ कि भाई किसी छात्र को नंबर देना है तो आप लोग कैसे देंगे, नाइन, टेन, पचास, ठीक है, यानी कि फिफ्टी और ठीक है, सिक्सटीन, जितने भी उसको नंबर देने हो, ठीक है। तो क्या करेंगे, गणितीय अंक तो ही है ना, तो इन्हीं का प्रयोग तो किया जाता है, तो वही होता है शैक्षिक मापन, ठीक है। शिक्षा के क्षेत्र में किए जाने वाले सभी प्रकार के मापन जो होते हैं, जिन भी तरीके से शिक्षा के जो नंबर होते हैं, मापन होती है, ठीक है, उनका माप किया जाता है, वही शैक्षिक मापन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और शैक्षिक मापन के अंतर्गत छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों के अतिरिक्त उनकी बुद्धि, याद रखने की क्षमता, व्यक्तित्व, रुचि, सीखने के तरीके आदि अनेक चीज़ों का मापन किया जाता है, ठीक है। तो उसमें उन चीज़ का मापन किया जाता है, किस चीज़ का मापन किया जाता है, जो छात्र पढ़ाई कर रहा है उसकी बुद्धि यानी उसका माइंड कैसा है, उसकी जो याद करने की, जो कुछ चीज़ समझने की, जो याद करने की या जो कैपेसिटी है, क्षमता है, ठीक है, वो किस प्रकार की है। मान लीजिए आपने, आपको टीचर पढ़ा गए, ठीक है, कि भाई शिक्षा प्राप्त किसे कहते हैं, शिक्षा शास्त्र की परिभाषा, शिक्षावाद के प्रकार, ठीक है, टीचर तो पढ़ा के चले गए। उसके बाद टीचर को, टीचर तो पढ़ा के चला गया, उसके बाद वो डिपेंड करता है कि जो छात्र पढ़ रहे थे उन्होंने जो टीचर ने पढ़ाया उसको उसने कहाँ तक समझा, उसको क्या समझ में आया, ठीक है, समझ में आया, फिर एक कान से सुना दूसरे कान से उड़ गया, तो वो क्षमता यानी कि बुद्धि याद करने की वो क्षमता मैंडेटरी होती है, ज़रूरी होती है, ठीक है। रुचि यानी कि जब टीचर पढ़ा रहा तो उस आपका मन लग रहा है या फिर नहीं लग रहा है। सीखने का तरीका, मान लीजिए सीखने का तरीका ये है कि बीच बीच में आपको कमेंट करना, छात्र जो है उसको पूछना चाहिए टीचर से कि यहाँ पर ये कैसे हुआ, तो वो सीख रहा है, ठीक है। और आदि अनेक चीज़ों का मापन किया जाता है शैक्षिक मापन के अंतर्गत, ठीक है। तो आप लोग नंबर वाला भी लिख सकते हैं और इस प्रकार भी लिख सकते हैं मापन की प्रक्रिया, ये ज़्यादा बेटर रहेगी, ठीक है। जैसे कि उसकी मापन की बुद्धि, व्यक्तित्व, रुचि, सीखने, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं, मापन इन्हीं के द्वारा किया जाता है, ठीक है।
अब प्रश्न है भाई कि आपको बताना है कि बिल्कुल आसान भाषा में हम आपको बताएंगे कि मापन और मूल्यांकन में अंतर क्या है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मापन पहले है, फिर मूल्यांकन है। इधर मापन के बारे में बताया जाएगा, इधर मूल्यांकन के बारे में, ठीक है। तो मापन की अपेक्षा मूल्यांकन अधिक व्यापक है। मापन की अपेक्षा मूल्यांकन अधिक व्यापक है। मापन के अंतर्गत किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं का मात्र वर्णन ही किया जाता है। किसके अंतर्गत? मापन के अंतर्गत। लेकिन वही जबकि मूल्यांकन के अंतर्गत उस व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं के जरूरतों के बारे में बात की जाती है सिर्फ, ठीक है। पहला अंतर क्लियर। दूसरा अंतर आ जाएगा कि भाई किसी व्यक्ति अथवा वस्तु में किसी गुण या विशेषता की कितनी मात्रा उपलब्ध है, इसका निर्धारण मापन से किया जाता है, ठीक है। मापन से किया जाता है कि हाँ भाई उसकी जो कैपेसिटी है वो किस हिसाब से माइंड याद करने की या समझने की या सीखने की, वो सब चीज़ें, ठीक है, किस हिसाब की हैं। उसके बाद लेकिन इसमें जो आपका मूल्यांकन है, लेकिन उस व्यक्ति अथवा वस्तु में उपस्थित गुण या विशेषता की मात्रा किसी विशेष उद्देश्य के लिए कितनी आवश्यक या जरूरी है, इसका निर्धारण मूल्यांकन से किया जाता है कि हाँ भाई उसकी मूल्यांकन जब होगा, यानी कि जब उसके अंक मिलेंगे तब पता चलेगा ना कि वो कितना आ, किस सब्जेक्ट में नंबर ला रहा है या फिर किस क्षेत्र में कितने जानकारी है, तो उस हिसाब से उसका मूल्यांकन किया जा रहा है। क्लियर। अगला, छात्रों के शैक्षिक उपलब्धि को अंकों में व्यक्त करना मापन का उदाहरण है, जबकि छात्रों इसमें मूल्यांकन में जबकि छात्रों के प्राप्तांकों के आधार पर वह अगली कक्षा में जाएगा या नहीं, इसका निर्धारण करना मूल्यांकन का उदाहरण है। भाई कई बार क्या होता है कि अगर आपके अच्छे नंबर नहीं रहेंगे तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज या फिर गवर्नमेंट जो स्कूल होते हैं वो आपको नहीं मिलते हैं, ठीक है, ठीक है, सरकारी। तो यही होता है कि अगर आपके अच्छे अंक नहीं हैं तो आपको भाई अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा। तो वही यहाँ पर मतलब हो गया कि अगर ये चीज़ क्या निर्धारण, मूल्यांकन ही तो वहाँ पर निर्धारण करता है कि भाई आपके नंबर अच्छे नहीं है तो मूल्यांकन ही तो निर्धारण कर रहा है। अगर मूल्यांकन अच्छा होता, यानी कि नंबर अच्छे होते तो आप अच्छे कॉलेज में या फिर सरकारी कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाता, तो वो मूल्यांकन का मेन रोल होता वहाँ पर, ठीक है। और अगला जो है वो है एक तरीके, मतलब एक तरीके से मापन मूल्यांकन की प्रक्रिया में सहायता करता है, लेकिन मूल्यांकन के समान नहीं है। मूल्यांकन मापन से अधिक व्यापक है, इसमें हम मापन के साथ साथ अन्य दृष्टिकोणों को भी जांच करते हैं। तो ये रहा मापन और मूल्यांकन में अंतर, समझ में आ गया, क्लियर। बाकी वीडियो लंबी ना हो इसलिए हम वीडियो को यहीं स्टॉप करेंगे। बाकी के और भी क्वेश्चन बहुत से आ रहे हैं जो कि हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर कराएंगे। तब तक आप इतना तैयार करिए। जय हिंद।